नमस्कार दोस्तों ई मीडिया वेब एंड ऐप के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जो लोग news portal रन कर रहे हैं, उनके पास कई सारी ये समस्याएँ होती है और बार बार ये समस्या के लिए सवाल हमारे पास आता था। तो आज ये वीडियो आप सभी के बीच में हाजिर है कि हमारी news portal की वेबसाइट सर स्लो क्यों हो जाती है, क्यों स्लो हो रही है? अगर ये कई सारे सवाल आ रहे थे हमारे पास अगर कई लोग सालों से वेबसाइट चला रहे हैं या कहीं से बनवाई है उन्होंने या फिर वो बनवाना चाहते हैं, कई लोगों ने किसी से पता किया है, तो उसके ऊपर ये टॉपिक आज होने वाला है। मैं इस वीडियो में आपको पूरी तरह से क्लियर कर दूंगा कि क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, उसके क्या सॉल्यूशन होते हैं और कैसे आप अपनी वेबसाइट की स्पीड और परफॉर्मेंस बेस्ट और बेहतर कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप इस हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि news portal, web media, media से रिलेटेड जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती है। हर बार की तरह दोस्तों इस टॉपिक पे पूरी डिटेल रिसर्च करके आप लोगों के लिए जो सूची तैयार करी है आज उस पर बिंदुवार रूप से हम बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि दोस्तों news portal की, या हम यहाँ पर एक news portal को भी ले सकते हैं। news portal को पहली बात तो आपको ये क्लियर करना चाहूँगा कि पोर्टल क्या होता है और वेबसाइट क्या होती है, इन दो, क्या दोनों एक होते हैं या इन दोनों में अंतर है, और अंतर है तो क्या अंतर है, दोनों में क्या डिफरेंस है, इस पे पूरा डिटेल्ड वीडियो मैं बना चुका हूँ। आप हमारे चैनल पर जाकर उसे भी देख सकते हैं कि पोर्टल क्या होता है और वेबसाइट क्या होती है। तो दोस्तों हम पोर्टल की यहाँ बात कर रहे हैं कि इसमें पोर्टल हो या कोई शॉपिंग पोर्टल हो या कोई जॉब पोर्टल हो, तो दोस्तों जो इस तरह की चीज़ें हैं जो बड़ी वेबसाइट्स होती हैं, तो दोस्तों बड़ी वेबसाइट में ये समस्या आम है, स्पीड स्लो हो जाना और तकलीफ़ें आना कई सारी। तो क्यों आम है और क्या ऐसे कारण बनते हैं जिनके कारण ये प्रॉब्लम आती है, उस पर बात कर लेते हैं कि दोस्तों कारण कई हैं, एक एक कारणों पर हम चर्चा करते हैं। जैसे पहला कारण हो सकता है कि सस्ती होस्टिंग। क्या होता है, कई लोग वेबसाइट जब बनवाते हैं या news portal बनवाते हैं तो वहाँ उनके सबसे पहली रिक्वायरमेंट होती है कि सर पोर्टल सस्ता होना चाहिए। सस्ता, सस्ता दोस्तों, सस्ता, ये सस्ता ही तो आपको दुख दे रहा है दोस्तों। अब यही बात आ जाती है कि सस्ते की जगह आप अच्छे पे जाएं। मैं आपको ये बिल्कुल सजेस्ट नहीं करता कि आप महंगे पोर्टल बनवाएं। जैसे अब मैं यहाँ पे रुक के एक बात बताना चाहूँगा, अगर आप news portal बनवाना चाहते हैं तो ई मीडिया वेब एंड ऐप से भी बनवा सकते हैं, हमारे पास से बनवा सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है seven double nine double nine zero six one zero nine. आप हमें कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं। पर दोस्तों अब हम, हम हमारे पास देखे जाए तो कई सारे पोर्टल हमें अपने चैनल पर भी बता चुका हूं कि पचास हज़ार तक के पोर्टल भी बने हैं, उससे ज़्यादा के भी बने हैं, तीस से चालीस हज़ार रुपये तक के पोर्टल भी हमने बनाए हैं। पर मैं आपको ये सजेस्ट नहीं करता कि आप इतने महंगे पोर्टल बनवाएं, पर मैं आपको ये भी सजेस्ट नहीं करता कि आप सस्ते से सस्ते news portal बनवाएं। दोस्तों सस्ता ही परेशानियाँ देता है और वही सारी परेशानियों के सवाल हमारे पास आते हैं और उन परेशानियों के बारे में और उनके सॉल्यूशन हम वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताते हैं। तो क्यों ऐसा काम किया जाए जिसके कारण आपको परेशान होना पड़े? तो दोस्तों सबसे पहली बात तो सस्ती होस्टिंग के कारण एक ये प्रॉब्लम आती है। होस्टिंग क्या होती है ये भी आपको मैं किसी डिटेल वीडियो में और बता दूंगा, पर हम नॉर्मली यहाँ समझ लेते हैं कि जो एक स्पेस होती है, जो एक सर्वर होता है जिस पर हमारी वेबसाइट होती है, वो सर्वर अगर सस्ता है, क्योंकि सस्ता महंगा अच्छा मार्केट में हर तरह के सर्वर होते हैं, और जहां से आपने वेबसाइट अगर सस्ते में बनवा ली है, स्वाभाविक सी बात है वो आपको अच्छा और महंगा सर्वर नहीं देंगे, तो वह आपको सस्ते मतलब कम रेट लेकर आपको सस्ता सा सर्वर दे देंगे जो आपको लंबे समय तक दुख देता रहेगा और आप वहां से परेशान होकर हो सकता है वेबसाइट ही बंद करवा दें। तो दोस्तों सस्ता सर्वर है तो आपकी website slow हो सकती है। लोकल सर्वर, अब सस्ते के बाद मैंने लोकल की बात की दोस्तों, कई ऐसे कई सारे लोग हैं, कई सारी ऐसी कंपनियां हैं जो ऐसे ही ग्राहकों का इंतजार करती है जो सस्ता सामान ढूंढते हैं। तो दोस्तों सस्तों के लिए सस्ती होस्टिंग भी होती है, लोकल होस्टिंग होती है। तो अगर आपने कहीं ऐसी जगह से वेबसाइट बनवा ली है जो बहुत ज़्यादा स्लो चल रही है, तो दोस्तों वो हो सकता है लोकल होस्टिंग उन्होंने आपको दे दी हो। अब आती है दोस्तों फ्री सर्वर। इंटरनेट पर कई ऐसे प्लेटफॉर्म है जहाँ पर फ्री सर्वर होते हैं। तो अगर कोई आपको ऐसे बातें बोल रहा है कि 2000 में वेबसाइट बना देंगे, 3000 में वेबसाइट बना देंगे, इतनी सुविधाएं देंगे और प्राइस बहुत कम, तो आप कंपेयर करने लगते हैं कि अरे यार ये कंपनी तो इतनी सारी फैसिलिटी दे रही है पर उसका चार्ज लगभग इतना ले रही है, और ये कंपनी इतनी सारी फैसिलिटी इतने कम में दे रही है, तो आप उस कम वाले के पास चले जाते हैं और उसके परिणाम आपको देखने को मिलते हैं। इस तरीके से कई तरह की प्रॉब्लम आपको और उन प्रॉब्लम को सुधारने का बार बार पैसा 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 देना पड़ता है। तो वो सस्ती चीज़ मतलब बात वही हो जाती है कि कान इधर से पकड़ो या इधर से पकड़ो, बात उतनी हो जाती है, और शायद कई बार तो उससे ज़्यादा पैसा आप दे चुके होते हैं उन समस्याओं को सुधारने में। तो एक हो जाता है फ्री सर्वर। अब आ जाता है कॉपी या क्रैक सेटअप। जब आपकी वेबसाइट बना जाती है, जिस प्लेटफॉर्म पर बनाई जा रही है, अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स होते हैं, तो उसका जो सेटअप होता है वो सेटअप सस्ते के चक्कर में कई लोग जब बनवाते हैं, बार-बार वही बात आ रही है कि समस्याएं दोस्तों तब ही आएगी जब आपने सस्ती एकदम लोकल चीप, कभी भी कंपनी का मोबाइल लेते हैं, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कंपनियों के मोबाइल में समस्या नहीं आती, ब्रांडेड चीज़ों में समस्या नहीं आती, ब्रांडेड मशीनों में समस्या नहीं आती, ब्रांडेड सर्विसेज में समस्या नहीं आती। दोस्तों समस्या सभी में आती है, सबके साथ आती है, पर उतनी नहीं आती या शायद बहुत कम आती है जितनी एक लोकल चीज़ में। एक कंपनी का मोबाइल और एक लोकल चाइना का मोबाइल। दोस्तों चाइना के मोबाइल में समस्या आती ही रहती है, उन्हें आप बार बार जाके ठीक करवाते रहते हैं। एक टाइम ऐसा आ जाता है सामने वाला बोलता है इसे फेंक दो, कोई काम का नहीं बचा, क्योंकि अब उसमें सुधार भी नहीं हो सकते। पर दोस्तों ब्रांडेड चीज़ में आप ये चीज़ देखते हैं, समस्याएं बहुत लंबे समय बाद या बहुत कम आती हैं और उसका सुधार भी बड़े प्रोफेशनल तरीके से हो जाता है। तो दोस्तों इसीलिए ये अंतर आ जाता है एक प्रोफेशनल चीज़ में और एक सस्ती चीज़ में। तो सारी समस्याएं सस्ते के कारण आ रही है। तो आगे और समस्या जानते हैं, क्योंकि हमारी मुख्य समस्या है website slow होना।
तो दोस्तों अगर आपका फ्री सर्वर है या कॉपी सेटअप कई लोग यूज़ कर देते हैं तो वो कॉपी सेटअप या क्रैक सेटअप के कारण, तो दोस्तों इसकी जगह पे जो प्रीमियम, अगर जैसे आप ई-मीडिया वेब एंड एप से कांटेक्ट करते हैं तो हम हमेशा प्रीमियम सेटअप देते हैं आपको, ताकि कभी भी कोई इस तरह की समस्या आपको न देखने को मिले। फाइल अगर ओवरलोड हो जाती है दोस्तों, आपकी वेबसाइट पर आप डाटा डेटा डालते ही जा रहे हैं, डेटा डालते ही जा रहे हैं, इतने सारे पोस्ट, इतने सारे फाइल, इतने सारे फोटोज़, इतने सारे वीडियोज़ अपलोड कर दिए हैं दोस्तों, उस पर डेटा काफ़ी ज़्यादा हो गया। ये डेटा आपकी वेबसाइट को हैवी कर दिया है और इसके कारण इसकी स्पीड स्लो हो गई है। अब आ जा, बात आ जाती है कि होस्टिंग की जो कैपेसिटी होती है दोस्तों, जैसे हर मोबाइल के अंदर मेमोरी की कुछ कैपेसिटी होती है, एक जी बी, दो जी बी, छः जी बी, दस जी बी, बत्तीस जी बी। तो दोस्तों वैसे ही जो आपकी होस्टिंग होती है, आपका सर्वर की जो होस्टिंग जो होती है उसकी कैपेसिटी होती है, डिपेंड करता है आपको, आपने अगर जहाँ से होस्टिंग ली है या फिर आपके जो डेवलपर हैं उन्होंने आपको जो होस्टिंग दी है उसकी कैपेसिटी क्या है। अगर कैपेसिटी कम है तो स्वाभाविक सी बात है वो डेटा हेवी हो चुका है और कैपेसिटी कम होने के कारण वेबसाइट बार-बार बंद होने लगेगी या बहुत ज़्यादा स्लो हो जाएगी। तो दोस्तों ये भी एक कारण है। मिनिमम कितनी होना चाहिए मैं आपको यहाँ पर यह भी बता देता हूँ। एसएसडी होस्टिंग अलग होती है दोस्तों और एचडीडी होस्टिंग अलग होती है। इसके ऊपर डिटेल वीडियो बना दूंगा क्योंकि ये एक अलग सेपरेट टॉपिक है। पर दोस्तों जितना हो सके आप कोशिश करें कि मिनिमम एक जीबी एक news portal के लिए एक जीबी मिनिमम से मिनिमम तो होना ही चाहिए। एक जीबी होस्टिंग प्लस वो भी एसडीडी होना चाहिए दोस्तों, SSD SSD one GB hosting minimum एक news portal के लिए होना चाहिए। फिर बाकी तो जितनी ज़्यादा हो उतनी अच्छी। और उसके बाद दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि स्पेस की हमने बात कर ली है। अब हेवी फोटोज़ दोस्तों, कई लोग अपने आजकल मोबाइल से भी जब कोई फ़ोटो हम अच्छे कैमरे वाले मोबाइल से जब फ़ोटो क्लिक करते हैं तो वो फ़ोटो ही करीबन एक से दो एम बी, तीन एम बी, चार एम बी का फ़ोटो बनता है। किसी डी एस एल आर से फ़ोटो क्लिक करते हैं तो वो फ़ोटो और ज़्यादा साइज़ का बनता है। तो दोस्तों कई लोग क्या करते हैं, अपने पोर्टल पे वो हेवी फ़ोटो को ही अपलोड कर देते हैं। तो दोस्तों उसके कारण भी website slow हो जाएगी। उसके दो रीज़न है। पहला तो उसकी स्पे जो आपकी फ़ोटो है उसकी साइज़ ज़्यादा है, तो जब कोई भी उस न्यूज़ की लिंक को ओपन करेगा तो उस फोटो को लोड होने में टाइम लगेगा, तो स्पीड स्लो हो जाएगी। दूसरा ये कि वो इतने ज़्यादा आप हेवी फ़ोटो डाल रहे हैं अपने सर्वर के ऊपर, तो सर्वर हेवी, उसका लोड ज़्यादा हो जाएगा तो आपकी साइट स्लो हो जाएगी। तो आप जितना हो सके कोशिश करें अपनी फ़ोटो को जो आप पोस्ट में न्यूज़ में अपलोड कर रहे हैं उसे कंप्रेस करके नॉर्मली डेढ़ सौ के बी से अंदर का रखें। डेढ़ सौ के बी कई ऐसे आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म मिल जाएंगे, वेबसाइट्स मिल जाएगी और कई ऐसे सारे सॉफ्टवेयर्स और मोबाइल में एप्लीकेशंस मिल जाएगी जो आपकी फ़ोटो की क्वालिटी भी वैसी ही रहेंगे, उसकी साइज़ भी कम कर देंगे। तो मिनिमम आप मिनिमम मैक्सिमम तो आप क्या बताएं, बाकी मिनिमम डेढ़ सौ के बी से अंदर का रखेंगे तो ज़्यादा परफॉर्मेंस अच्छी बनी रहेगी।
कई लोग क्या करते हैं, अपनी वेबसाइट के ऊपर अगर स्पेस ज़्यादा होती है या ज़्यादा स्पेस ले लिए तो वीडियोस भी अपलोड कर देते हैं। दोस्तों ऐसा ना करें, वीडियो अपलोड कर देंगे, बात बार बार वहीं आ जाती है कि डेटा ज़्यादा हो जाएगा, वेबसाइट हेवी हो जाएगी, तो वेबसाइट लोड लेने में ज़्यादा टाइम लगेगी। तो वीडियोज़ अपलोड ना करें, वीडियो डालने की बजाय उसे लिंकिंग करें। अपने यूट्यूब चैनल को अपने वेब पोर्टल से लिंकिंग कर लें ताकि वीडियोस आपके प्लेटफॉर्म पर ही दिखे और अपने सर्वर पर भी उसे अपलोड ना करना पड़े। उसके ऊपर डिटेल वीडियो हमारे चैनल पर अवेलेबल है कि कैसे अपने वेब प्लेटफॉर्म के ऊपर वीडियो अपलोड करें, वीडियो डालें, वीडियो दिखाएं। तो दोस्तों उसको देख सकते हैं आप। अब बात कर लेते हैं कि कई लोग क्या करते हैं कि वेबसाइट जब बनवाते हैं तो उसकी इतनी सारी आईडीज कॉपी कर लेते हैं या अपनी आईडी को इतने लोगों को बांट देते हैं, तो वो लोग वहां से जब अलग-अलग तरीके से, क्योंकि दोस्तों सावधानी, आप मालिक हैं अगर वेबसाइट के, आपने पैसा खर्चा किया है तो आप सावधानी जिम्मेदारी के साथ बरतेंगे, पर जिनको आपने बांट दी है वो इतनी जिम्मेदारी से ध्यान नहीं रखेंगे। अब जिम्मेदारी की मैं यहाँ बात कर रहा हूँ और सावधानी की बात कर रहा हूँ कि एक न्यूज़ पोर्टल चलाने के लिए क्या प्रिकॉशंस रखना चाहिए, क्या सावधानियां बरतना चाहिए, इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो ऑलरेडी चैनल के ऊपर अवेलेबल है, आप उसे देख सकते हैं कि क्या-क्या चीज़ें को आप सावधानियों को बरतेंगे, क्या-क्या प्रिकॉशंस रखेंगे तो आपका न्यूज़ पोर्टल बेहतर बना रहेगा, परफॉर्मेंस बनी रहेगी, सेफ रहेगा, सिक्योर रहेगा। तो दोस्तों ये चीज़ आप करेंगे, अगर वो इतने लोगों में आपने आईडी बांट दी है तो वो इन चीज़ों का ध्यान नहीं रखेंगे, स्वाभाविक सी बात है आपकी वेबसाइट में समस्या आने लगेगी, स्पीड स्लो हो जाएगी। दोस्तों तो क्या सावधानियां रखें और क्या ऐसी चीज़ें करें जिससे आपकी वेबसाइट की परफॉर्मेंस अच्छी हो जाए और स्पीड फास्ट हो जाए, तो उस पर भी हम अब बात कर लेते हैं। तो दोस्तों पहली चीज़, सस्ती और लोकल होस्टिंग को न चुनें। सस्ती, सस्ती लेंगे तो स्वाभाविक सी बात है लोकल होस्टिंग मिलेगी, क्योंकि कोई भी ब्रांडेड कंपनी कभी भी सस्ता सामान में ब्रांड या कोई प्रोफेशनल चीज़ आपको नहीं देता। वो एक प्रोफेशनल चार्ज लेता है, पर वो चार्ज का उपयोग आपको तभी समझ में आता है जब आपको उसके परफॉर्मेंस देखने को मिलते हैं, कभी समस्या नहीं आती तो आपको उस पैसों की अहमियत पता चल जाती है। तो आप कभी भी सस्ती या लोकल होस्टिंग न चुनें। अगर आपको एक चीज़ यहाँ पर ये भी बताना चाहूँगा, अगर आपको कोई पर्टिकुलर होस्टिंग लेना चाहते हैं, अपनी खुद की एक स्पेस लेना चाहते हैं, तो आप ई-मीडिया वेब एंड एप से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, हम आपको बेहतर होस्टिंग भी प्रोवाइड करवा देंगे। अब बात कर लेते हैं फ्री सर्वर या फ्री सेटअप को कभी ना चुनें। फ्री सर्वर और फ्री सेटअप के बारे में मैं बता चुका हूं, आप जितना हो सके प्रीमियम सेटअप चुनें, मतलब उन्हें परचेस करना पड़ता है, खरीदना पड़ता है, तो आप हमेशा प्रीमियम सेटअप ही चुनें। अब बात आ जाती है कि जो अतिरिक्त और अनावश्यक पोस्ट और डेटा और फाइल्स आपके न्यूज़ पोर्टल के ऊपर रखी हुई हैं, आप उन्हें डिलीट कर दें, क्योंकि वो अतिरिक्त और अनावश्यक है। जब उसका समय हो गया है, जब उसकी आवश्यकता खत्म हो गई है, तो आप उसे डिलीट कर दें ताकि वेबसाइट पर से लोड कम हो जाए और वेबसाइट की स्पीड थोड़ी और फास्ट हो जाए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि वेबसाइट पर जो है, वेब, मैंने कैपेसिटी की बात कर ली कि जो वेबसाइट की जो होस्टिंग है, सर्वर की जो कैपेसिटी है, वो capacity minimum one G B S S D होना चाहिए, उसके कारण परफॉर्मेंस अच्छी रहती है। अब दोस्तों जो आप वीडियो की मैंने बात करी कि वीडियो अपलोड वेबसाइट के सर्वर पे करने की बजाय उसे लिंकिंग करें, उससे स्पीड काफ़ी फास्ट बनी हुई रहेगी। अब बात कर लेते हैं फ़ोटो की। फ़ोटो में मैं आपको बता चुका हूँ कि फ़ोटो की साइज़ जो है उसे कंप्रेस करके कम से कम डेढ़ सौ के के अंदर रखेंगे तो वेबसाइट की परफॉर्मेंस अच्छी बनी रहेगी। टाइम टू टाइम दोस्तों वेबसाइट का चेकअप करते रहें। चेकअप करते कैसे हैं? अगर आप खुद ऑनर हैं और ऑनर के साथ में आप खुद टेक्निकल चीज़ें उसमें करते रहते हैं तो आप खुद चेकअप कर सकते हैं। पर अगर आपको ये जानकारी नहीं है तो आपके डेवलपर को बोलें, अगर आपको टेक्निकल सपोर्ट मिला हुआ है तो आपके डेवलपर को टाइम टू टाइम चेकअप के लिए आप बताते रहें। कभी भी ऐसी समस्या लगती है तो वो चेकअप के दौरान उस समस्याओं को फाइंड करके उन्हें फिक्स कर देंगे, उन्हें सॉल्व कर देंगे। तो दोस्तों अगर आप जैसे ई-मीडिया वेब एंड एप से news portal बनवाते हैं, हमसे news portal बनवाते हैं, तो हम आपको फ्री टेक्निकल सपोर्ट भी देते हैं ताकि ये ऐसी समस्याओं का समाधान आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल सके। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि कमेंट बॉक्स पे विशेष ध्यान रखें। दोस्तों क्या होता है, कई लोग हैकर्स जो होते हैं और अलग-अलग जो नुकसान पहुंचाने वाले लोग होते हैं वो कमेंट बॉक्स के, क्योंकि एक आपको यहाँ पर ये भी चीज़ बताने वाला, सिक्योरिटी के तौर पर आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे और जानकारी के तौर पर भी आपको चीज़ पता चलेगी कि क्या होता है कि हर हैकर ये चाहेगा कि मैं आपकी वेबसाइट में एंट्री कैसे लूँ, कैसे करके अपने वायरस या कोई समझ ऐसे नुकसान पहुँचाने वाले डेटा आपकी वेबसाइट में पहुँचा सकूँ। उसका ऑप्शन अगर मान लीजिए आपकी वेबसाइट प्रोटेक्टेड है, सेफ है, अगर जैसे आपके डेवलपर ने अच्छा काम करके आपकी प्रोटे-, प्रोटेक्टेड वेबसाइट बना के दी है तो वो वेबसाइट के अंदर इंटर तो नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों ऐसा कौन से ऐसे द्वार, ऐसे कौन से रास्ते बचते हैं जहां से वो इंटर कर सकता है? तो वो एक रास्ता एकमात्र बचता है, वो है कमेंट बॉक्स। कमेंट बॉक्स में कई लोग लिंक डाल देते हैं, कोई सी वायरस की लिंक या कोई ऐसे, अ, सॉफ्टवेयर्स की लिंक, कि जिन लिंक के थ्रू आपकी वेबसाइट में समस्या आने लगती है और वो आपकी स्पीड को स्लो कर देती है और डेटा वहाँ से आप वो लोग चोरी करने लगते हैं। तो आप टाइम टू टाइम अपनी वेबसाइट पर कैसे कमेंट आ रहे हैं उन कमेंट्स को चेक करते रहें। कई लोग अगर लिंक डाल रहे हैं, उसमें लिंक पेस्ट कर रहे हैं, उन लिंक्स को आप डिलीट करते रहें। ये चीज़ कैसे होती है, ये चीज़ कमेंट कैसे चेक किया जाता है, हमारे चैनल के ऊपर एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, news portal चलाना सीखें, आप उसे देखकर ये सारी चीज़ें सीख सकते हैं। फोटो कैसे डिलीट करें, परमानेंटली डिलीट कैसे करें, कमेंट कैसे चेक करें, कैसे डिलीट करें, ये सारे वीडियोज़ आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। तो स्पेशली आप कमेंट को चेक करते रहें और उन्हें टाइम टू टाइम जो आपको संदिग्ध लगती हैं कमेंट्स, उन्हें डिलीट करते रहें। अब दोस्तों हैकिंग से हमेशा बचें। अब हैकिंग से चूंकि अगर आपको टेक्निकल नॉलेज है तो आप हैकिंग से बच सकते हैं, पर अगर आपको टेक्निकल नॉलेज नहीं है तो आपके जो डेवलपर हैं, यही बात आ जाती है कि अच्छा टेक्निकल सपोर्ट आपको इन समस्याओं से बचाएगा। तो अगर आपको टेक्निकल सपोर्ट अच्छा मिला हुआ है तो उनसे कॉन्टैक्ट करके टाइम टू टाइम, अ, चेक करवाते रहें ताकि हैकिंग की समस्या आपकी वेबसाइट में न हो।
पोस्ट और पेजेस को ऑप्टिमाइज करते रहें। दोस्तों, अपनी पोस्ट को ऑप्टिमाइज करके रखेंगे, अपनी वेबसाइट को ऑप्टिमाइज रखेंगे तो आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी, वेबसाइट की परफॉर्मेंस और स्पीड काफ़ी अच्छी बने रहेगी। अब आप सोचेंगे ऑप्टिमाइज करना क्या होता है? ऑप्टिमाइज करना होता है जैसे दोस्तों फोटो को कंप्रेस कर रहे हैं वैसे ही पोस्ट को कंप्रेस की जाती है। किस तरीके से की जाती है, आप यूट्यूब पे नॉर्मली सर्च कर लीजिएगा कि how to optimize our post और पेज, तो आपको बहुत सारी चीज़ें कि वेबसाइट के पेज को कैसे ऑप्टिमाइज़ करें, किसी न्यूज़ को की पोस्ट को कैसे ऑप्टिमाइज़ करें, इस तरह से आप सर्च करेंगे तो आपको कई सारे वीडियो मिल जाएंगे, उसे देखकर आप सीख सकते हैं। अब दोस्तों एक चीज़ टेक्निकल के बारे में, कई लोग यूट्यूब पे देख कर पचास चीज़ें कि अरे उसमें ये है, अरे उसमें वे वो है, और अपने डेवलपर से करवाते रहते हैं वो चीज़ें। दोस्तों यहाँ पर ये चीज़, और कई लोग खुद करते रहते हैं। दोस्तों अपनी वेबसाइट के प्लेटफॉर्म में ज़्यादा प्लगइन्स का यूज़ ना करें, ज़्यादा जितने ज़्यादा प्लगइन उतनी ज़्यादा स्पीड स्लो और समस्याएं ज़्यादा बढ़ती जाएंगी। जितने कम प्लगइन्स रहेंगे उतनी परफॉर्मेंस बेस्ट और बेहतर बनी रहेगी। अगर आप प्रीमियम सेटअप यूज़ करते हैं तो प्रीमियम सेटअप में दोस्तों प्लगइन कम यूज़ करना पड़ता है। अब बात कर, अब लास्ट बात कर लेते हैं कि मेन बात और मुख्य बात यही आ जाती है कि एक अच्छा डेवलपर एक अच्छी design तैयार करवाएं और उनकी टाइम टू टाइम गाइडलाइन का पालन करते रहें, उनके द्वारा बताए गए इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते रहें, तो ये दिक्कत आपको कभी भी नहीं आएगी। और अगर आपको आपके जो designer है उनकी तरफ से टेक्निकल सपोर्ट मिला है तो सबसे बेस्ट बात है दोस्तों। तो दोस्तों ये आई होप आपको इस वीडियो में समझ में आ गया होगा कि वेबसाइट की स्पीड क्यों स्लो हो जाती है और उसके सॉल्यूशन क्या है। अगर आप खुद का news portal बनवाना चाहते हैं, न्यूज़ वेबसाइट बनवाना चाहते हैं, अलग-अलग शॉपिंग साइट बनवाना चाहते हैं और वेब व्यू एप्लीकेशन एप्लीकेशन बनवाना चाहते हैं, तो आप ई मीडिया वेब एंड एप से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है seven double nine double nine zero six one zero nine. आप हमें कॉल कर सकते हैं, आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।